जय हिंद दोस्तों, वंदे मातरम। kerala story और kerala story से जुड़ी हुई बातें इस समय इतनी ज़्यादा चल रही हैं कि आप आलम ये समझिए कि दो हफ्ते हो चुके हैं, लेकिन अभी भी इसकी चर्चाएं बदस्तूर जारी हैं। devoleena bhattacharjee टेलीविज़न की एक मशहूर अदाकारा हैं, बिग बॉस में नज़र आ चुकी हैं, लेकिन अभी हाल के कुछ समय में वो काफ़ी ज़्यादा चर्चा में रही हैं अपनी शादी के कारण और साथ ही साथ kerala story पर दिए गए अपने बयान के कारण। दरअसल पिछले कुछ समय से अदा शर्मा की फिल्म the kerala story की काफ़ी चर्चा हो रही है। कोई या तो इस फिल्म को देखने के बाद प्रशंसा करता नजर आ रहा है या फिर इसकी ज़ोरदार आलोचना कर रहा है। यहीं पर एक्ट्रेस devoleena bhattacharjee ने यह फिल्म अपने हस्बैंड शहनवाज शेख के साथ देखी। वो इस फिल्म का सपोर्ट कर रही हैं, जिसके लिए उन्हें और उनके पति को दोनों को ही लगातार टारगेट किया जा रहा है। एक्ट्रेस ने अब इसके ऊपर रिएक्ट भी किया है। दरअसल एक शख्स ने अदा शर्मा और साध्वी प्राची को टैग करते हुए सीधा devoleena bhattacharjee पर निशाना साध दिया। शख्स ने कहा कि devoleena bhattacharjee को बुलाया था क्या आपने इस फिल्म के लिए? विकिपीडिया कहता है कि इनके पति का नाम शहनवाज शेख है, शायद आपको पता ना हो। लव जिहाद की ऐसी की तैसी devoleena bhattacharjee ने, लेकिन जब ये ट्वीट देखा तो उनसे रहा नहीं गया और उन्होंने इस पर रिएक्ट भी किया। टीवी की गोपी बहू ने शख्स को रिप्लाई करते हुए कहा कि अरे खान साहब, मुझे बुलाने की ज़रूरत नहीं पड़ी, मैंने और मेरे हस्बैंड ने पहले ही ये फिल्म देख ली और हमें the kerala story बहुत पसंद आई। कभी आपने ट्रू इंडियन मुस्लिम नाम सुना है क्या? मेरे पति उन लोगों में से हैं जो गलत को गलत कहने की ताकत और हिम्मत दोनों रखते हैं। बता दें कि devoleena bhattacharjee को फिल्म काफ़ी पसंद आई और वे फिल्म और फिल्म की एक्ट्रेस अदा शर्मा का कई जगहों पर बचाव भी करती नजर आई। उन्होंने अदा का बचाव करते हुए एक और ट्रोल को लताड़ते हुए कहा था कि सीक्रेट ट्रोलर्स की लिस्ट में एक और नाम, बुर्का पहनकर ब्रेन वॉश करके फातिमा आपा बनने के बाद उसके साथ जो हुआ उसी वजह से सौ करोड़ की मूवी बन पाई है। मुबारक हो, वैसे अदा तो इस फिल्म के साथ ए लिस्ट में आ गई, तुम्हारा क्या होगा, तुम तो अभी भी एक वही सड़े घिसे ट्रोलर ही हो। दरअसल फिल्म the kerala story की बात करें तो इसे देश भर में कई जगहों पर बैन कर दिया गया है। इसके बावजूद भी फिल्म ने दो हफ्तों में अपनी कमाई दो सौ करोड़ के करीब पहुंचा दी है। फिल्म का निर्देशन सुदीप्तो सेन ने किया है और इसका निर्माण विपुल अमृतलाल शाह ने किया है। फिल्म की कमाई थमने का फिलहाल नाम नहीं ले रही है और इसे दुनिया भर में काफ़ी पसंद किया जा रहा है। जाहिर सी बात है, अब इस मूवी को अगर पसंद किया जा रहा है तो लोग इसको देख भी रहे हैं, तभी तो पसंद किया जा रहा है और तभी इसके शोज़ को लगातार बढ़ाया भी जा रहा है। हालांकि एक बड़ा वर्ग है जो कि अभी भी इस बात को हजम नहीं कर पा रहा है कि ये मूवी चल कैसे रही है, और वो वर्ग है हमारे देश का लिबरल ग्रह। इन लोगों को नहीं उम्मीद थी कि ये मूवी इतना पैसा कमा लेगी। और आप तो ये देखिए, कश्मीर फाइल्स और उसके बाद में kerala story, ये दो मूवीज़ ऐसी आई हैं जिन्होंने कि वाकई में भारत में कुछ सच्चाई को उठाकर दिखाया है। और आप देखिए इन दो मूवीज़ से कितने सारे लिबरल्स को मतलब पेट में दर्द हो गया है। इसमें खैर कोई समस्या नहीं है, पेट दर्द होता है तभी तबीयत भी दुरुस्त होती है, तो हो सकता है अब इनकी भी तबीयत दुरुस्त हो जाए। क्या कहना है आपका, comment करके ज़रूर बताइएगा। मेरे स्टूडियो फिलहाल इतना ही। जय हिंद, जय भारत।